Hi friends, welcome to again my channel. So friends, हम आज Google Ads के बारे में ही हम बात करेंगे और वो है इम्पोर्टेंट है। आज की जो चैप्टर है जो मैं आज बताने जा रहा हूँ वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, because ये जो सारी डिपेंडेंसी जो ऐड की होती है वो यहीं से स्टार्ट होती है। सो, आज हमारा जो टॉपिक है कि कीवर्ड मैच टाइप, एक्चुअल में आप किस तरह के कीवर्ड्स को यूज कर सकते हो अपने प्रोडक्ट और अपने सर्विसेज के लिए, राइट। सो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, आपको अपना प्रोडक्ट को समझना, राइट। जैसे आप अगर अपने प्रोडक्ट्स को समझते हो कि किस तरह के हमें एड्स क्रिएट करने हैं और किस तरह के कीवर्ड्स को हमें टारगेट करने हैं, सो वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि बिना स्ट्रैटेजी के आप कोई भी कीवर्ड्स रेडी नहीं कर सकते कि हमें कौन से कीवर्ड्स को टारगेट करनी है, किस तरह के कीवर्ड्स से हमें ज़्यादा बिजनेस आएंगे। और देखो, कोई भी बिजनेस होती है ना, ये बिल्कुल ट्रायल होती है। जस्ट लाइक कि अगर आपने स्टार्ट किया तो वो पता नहीं होता कि ये ऐड कैसा परफॉर्म करेगी, क्या जो हमने कीवर्ड यहाँ पे सेट की है उससे हमें बेटर रिजल्ट्स मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। सो फिर आज हम इसी बारे में डिस्कस करेंगे और इसको आप बहुत ध्यान से देखो और लास्ट तक देखो, तभी आपको आइडिया लगेंगे कि एक्चुअल द सिस्टम कैसे वर्क करता है। ओके, सो सबसे इम्पॉर्टेंट है जो हम कीवर्ड मैच टाइप की बात करते हैं, उसमें है broad match, phrase match, exact match. तीन बहुत इंपॉर्टेंट है, ब्रॉड मैच, फ्रेज मैच और एग्जैक्ट मैच, और उसके साथ आती है निगेटिव कीवर्ड्स। सो अभी आप कॉन्सेप्ट समझो, क्योंकि आपको मैं पूरे एग्जाम्पल के साथ वो बताऊंगा कि आपको कैसे रिसर्च करने हैं, किस तरह के कीवर्ड्स को कहाँ टारगेट करने हैं, राइट। फर्स्ट मैं एक टॉपिक लेकर आया हूँ, तो इसको मैं पहले थोड़ा सा डिफाइन कर दूँ, राइट। अभी आप देखो, मैं आपको ब्रॉड मैच कीवर्ड्स के बारे में बताता हूँ, right. Broad match keywords, broad match keywords का मतलब ये होता है, जैसे मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल ली है रनिंग शूज। ओके, मैं यहाँ पे लिखता हूँ रनिंग शूज, राइट। अगर आप इस तरह के कीवर्ड्स को टारगेट करते हो और इसमें कुछ भी ऐड नहीं करते, सो अब आपकी ऐड किस पर्टिकुलर कीवर्ड्स पे दिखेगी वो समझिए। When you use a broad match keyword, your ad can appear for a wide range of related searches, including variations, synonyms and related terms. Okay, आपका वेरिएशंस होंगे वहाँ पे। For example, your ad might show for athletic sneakers और द जॉगिंग फुटवेयर।
मतलब ज़रूरी नहीं है कि रनिंग शूज़ पे ही दिखे। अब रनिंग शूज़ से रिलेटेड जो भी टर्म्स हैं वो ऑटोमेटिकली जब भी कोई यूजर्स वहाँ पे सर्च करता है तो डेफिनेटली उसको वो ऐड आप दिखेंगी आपके कीवर्ड से। अगर आपने रनिंग शूज़ लगा दिया तो, जैसे मैंने आपने कहा एथलेटिक स्नीकर्स या जॉगिंग, जॉगिंग फुटवेयर, मतलब इस तरीके के टर्म्स भी यहाँ पे आप, आप नहीं भी ऐड करोगे तब भी आपकी ऐड दिख जाएगी। क्यों दिख जाती है, इसके पीछे रीजन ये है क्योंकि ये है broad match. So broad match को मैं ये कहूँगा कि अगर आप यूज़ करते हैं तो बहुत ही ध्यान से करना है, राइट। क्योंकि आप देखो रनिंग शूज़ है, रनिंग शूज़ फॉर what, किसके लिए है, मेंस के लिए, वोमेन्स के लिए, चाइल्ड के लिए। सो आप देख रहे हो ना कैटेगरी कैसे कैसे डिफाइन होती जा रही है। और ये सब आइडिया आपको लगेंगे कैसे, ये सब आइडियाज आपको लगेंगे जब आप कीवर्ड रिसर्च पे आओगे, राइट। सो बहुत ही सिंपल वे में मैं कहूँ ना तो आप इस तरीके से समझ लो कि अगर आपने इस तरह के कीवर्ड्स को टारगेट करते हो रनिंग शूज, तो आपको कोई भी टर्म्स इससे रिलेट दिखेंगे या इसके सिनोनिम्स, राइट, इसके accordingly run shoes for men इस पे भी दिख जाएंगे, वोमेन ये भी दिख जाएंगे, एथलेटिक स्नीकर्स ये भी दिख जाएंगे, दिख जाएंगे। मतलब कुछ भी शूज से रिलेटेड आप सर्च करते हो तो दिख जाते हैं, राइट। अब यहाँ पे एक निगेटिव फॉल्ट तो आती है, वो ये आते हैं कि अगर हमारा टारगेट, अगर मैं कहूँ कि शू पॉलिश, तो ये तो दिख जाएंगे ना, बट मैं तो शू पॉलिश सेल नहीं कर रहा हूँ, शूज पॉलिश, राइट, ये मैं सेल नहीं कर रहा हूँ। So this one is the negative keywords, आप समझो इस तरीके से। सो, अब आपको क्या करना होगा, जब आप ब्रॉड मैच यूज करते हो तो आपको निगेटिव कीवर्ड्स को यूज करना पड़ेगा, राइट। फर्स्ट चलते हैं second, phrase match keyword. Phrase match keywords क्या है? फ्रेज मैच कीवर्ड्स का मतलब यह है कि target searches that include the exact phrase you specify but can have additional words before और आफ्टर द फ्रेज। यानी कि अगर आपने टारगेट किया है ब्लू रनिंग शूज और जो फ्रेज मैच है वो हमेशा ऐसे ही होते हैं डबल कोट्स के अंदर, राइट। कैसे होते हैं ये? डबल कोट्स के अंदर। अब आपका ये कीवर्ड है ब्लू रनिंग शूज, अगर आप फ्रेज में यूज करते हो तो आप देखो यहाँ पे बाय ब्लू रनिंग शूज, यानी इसके अंदर बाय ब्लू भी आ जाएंगे, ग्रीन भी आ जाएंगे, कोई भी कलर कुछ भी आएंगे जब इसके अंदर कोई भी यूजर किसी तरीके के टर्म्स को यूज करता है तो। या blue running shoes for sale, या blue running shoes for sale, यानी इसके आगे और पीछे अगर कोई भी यूजर कुछ भी ऐड करता है तो आपके ऐड रन हो जाएंगे, राइट। जैसे मैं कहूँ कि blue are you running shoes, okay, अब मैं कहूँ ब्लू रनिंग शूज, बाई पॉलिश, मैं इस तरीके से लिख रहा हूँ by P O L I C, तब भी आपके ऐड दिख जाएंगे, राइट, बाई, ओके, तब भी आपके ऐड दिख जाएंगे। तो आपको याद रखना है फ्रेज मैच को भी बहुत ही तरीके से आपको यूज करना है, समझ में आती है तभी आप यूज करो, अदरवाइज ना बहुत चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है। और ये चीज़ें ना डिपेंड करता है आपके बजट पे। आपके अगर 10 लाख की बजट है कोई इशू नहीं है, आपकी 1000 की बजट है, 500 की डेली की बजट है, तब इशूज है, राइट। फ्रेज मैच कीवर्ड का आप कॉन्सेप्ट समझ लो कि आपके आगे और पीछे कुछ भी टर्म्स आप ऐड करते हो तो वो आपके एड्स वहां पे Google Ads में शो हो जाते हैं। नेक्स्ट, एग्जैक्ट मैच कीवर्ड्स। आप पहले इसको समझ लो, exact match keyword, match keyword trigger your ads only when the search query precisely matches, matches your keyword. This means your ad will show for searches like men's running shoes or the very close variation, but not for broader searches like athletic sneakers. देखो मैं आपको बताता हूँ, मेंस रनिंग शूज, राइट, अगर आपने फ्रेज या सॉरी एग्जैक्ट आप यूज करते हो, exact match keyword, right, match keywords, तो आपको ऐड जो है, जो आपने कीवर्ड्स यूज कर दिए ना इस तरीके से एग्जैक्ट मैच, हमेशा ये इस तरीके से सिस्टम वर्क करता है। कीवर्ड आप इस तरह से सेट करोगे तो यही कीवर्ड दिखेंगे। अब बंदा कुछ भी लगा ले, ब्लू रनिंग या शूज पॉलिश, नथिंग, वो कुछ भी नहीं दिखेगा। जो मैंने यहाँ पे फिक्स कर दी वही दिखेंगे। अब मैं यहाँ पे अगर ये फिक्स कर देता हूँ, मैं शू पॉलिश भी बेचता हूँ तो P O L I S H, तो ये दिख जाएंगे। अगर मैं इसको सेट नहीं करता हूँ एग्जैक्ट में तो वो नहीं दिखेंगे। सो आपको ध्यान में रखना है कि जब हम एग्जैक्ट मैच यूज करते हैं, राइट, जब हम एग्जैक्ट मैच कीवर्ड्स यूज करते हैं तो आपके वही कीवर्ड्स होंगे जो आप फिर ये जो आप वहाँ पे ऐड करोगे एग्जैक्ट से रिलेटेड, राइट। ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। यही तीन है, ब्रॉड, फ्रेज, एग्जैक्ट, राइट। अब बात करते हैं, गूगल अपनी टेक्नोलॉजी में एवरी टाइम इन्हांस करती है। वो कोशिश करते हैं कि मैक्सिमम बेनिफिट्स आपको मिले, मैक्सिमम रिजल्ट्स आपको मिले। सो उस, वो उनके और भी बहुत सारे मेथड्स हैं कीवर्ड रिसर्च जो आप यूज कर सकते हो अपने एड कैंपेन में। सो उसी में है एक ब्रॉड मैच मॉडिफाइड कीवर्ड्स। अब ये क्या सिस्टम है? सो आप समझो इस तरीके से, broad match modified allows you to specify certain keywords in your phrase as must haves In this example your ad might show for best running shoes but not for trial shoes for running, right. अभी आप देखो ये कह रहा है कि ब्रॉड मैच, जो ब्रॉड मैच है, राइट, रनिंग शूज है, मॉडिफायर कीवर्ड्स। मॉडिफायर कीवर्ड्स का मतलब ये हो जाते हैं कि जब भी आपको इस तरीके के कीवर्ड्स मिलते हैं रनिंग शूज, तो बेस्ट रनिंग शूज, टॉय, उसके बाद इस तरीके से जो टर्म्स यूज होते हैं रनिंग शूज फॉर मेन या इस तरीके के टर्म्स हैं, वहाँ पे आपके ब्रॉड मैच मॉडिफाइड कीवर्ड्स के एड शो हो जाएंगे। लेकिन कोई अगर उसी में उसके अंदर यानी कि रनिंग शूज के अंदर कोई भी टर्म्स ऐड कर देगा, यानी कि shoes for running, shoes for men running, इस तरीके के टर्म्स को, तो वो ऐड वहाँ पे शो नहीं होंगे। ये आप ध्यान में रखना है। अगर आपको कोई भी टर्म्स इस तरह रनिंग शूज इस तरीके से आप लगाते हो, plus running plus shoes, right, और अगर इसके अंदर कोई भी टर्म्स आप ऐड कर दोगे तो वो नहीं दिखेंगे, लेकिन उसके आसपास यानी कि जैसे ये कह रहा है कि ब्रॉड मैच यानी कि बेस्ट मैंने लगा दिया, तब दिख जाएंगे। Top company running shoes, Adidas running shoes, इस तरीके के ब्रांड आप अगर यूज करते हो और अगर आप सेल करते हो तभी आप यूज कर सकते हो। तो इसको ध्यान में रखना है। निगेटिव कीवर्ड सबसे इंपॉर्टेंट। निगेटिव कीवर्ड मैं आपको बता दूं कब आप यूज करोगे। जब आप निगेटिव कीवर्ड, जब आप ब्रॉड में कीवर्ड कोई आप यहाँ पे बनाते हो, हमारा पर्पस क्या है, रनिंग शूज। आप मान लो कि रनिंग शूज पे आपने बनाया, ओके, तो अभी मैंने क्या बताया था कि रनिंग शूज पे कुछ भी टर्म्स आप आगे पीछे अंदर कुछ भी लगाओगे तो ये कुछ भी दिख जाएंगे ऐड, राइट। लेकिन मैं अगर मान लो कि पॉलिश नहीं बेचता, मैं एडिडास के शूज नहीं बेचता, तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा इस तरीके से निगेटिव कीवर्ड्स में माइनस एडिडास, यानी मैं तो इसका एडिडास की सेल ही नहीं करता। अदरवाइज क्या होगा कि लोग एडिडास के रनिंग शूज भी सर्च करते हैं, और अगर आपने इन चीज़ों को फिक्स नहीं किया, राइट, अगर आप इनको फिक्स नहीं किया, आपने इसे निगेटिव कीवर्ड्स ऐड नहीं किए, तो वो तो ऐड दिख जाएंगे और आपका पैसे वेस्ट हो जाएंगे। सो एवरी क्लिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट करती है जब आप कीवर्ड सिलेक्शन करते हो, और बहुत ही ध्यान में रखना है, ब्रॉड यूज करना है, फ्रेज यूज करना है, एग्जैक्ट यूज करना है, मॉडिफायर यूज करना है, निगेटिव कीवर्ड्स यूज करना है, राइट। इस तरीके के टर्म्स आपको सोचना होगा। देखो, negative keywords are used to prevent your ad from showing for the specific term और phrase. For instance, if you are selling high end running shoes, you might add minus free, यानी कि निगेटिव को माइनस लिखा है free, as a negative keyword to exclude searches like cheap running shoes, यानी कि वो फ्री लिखा तो मतलब चीप, इस तरीके के टर्म जो हैं उसमें भी आपके वो कीवर्ड्स नहीं दिखेंगे। चीप रनिंग शूज इस तरीके से लोग सर्च करते हैं तो वो नहीं दिखेंगे, राइट। इसको ध्यान में रखना है जब आप ब्रॉड मैच यूज करते हो। Broad match keywords with डबल कोट्स यानी फ्रेज मैच, यानी कि रनिंग शूज। अगर मान लो एग्जांपल रनिंग शूज है, placing double quotation marks around a keyword creates a broad match keyword that is more restrictive than regular broad match. Regular जो ब्रॉड मैच जो मैं आपको बताया स्टार्टिंग में रनिंग शूज, तो running shoes for men, buy running shoes, इस तरीके के टर्म्स को तो आप उसमें कर सकते हो। लेकिन जब हम broad match with double quotes की बात कर रहे हैं, राइट, तो वो कहता है कि आपको बहुत ही रेस्ट्रिक्टिव वहाँ पे दिखती हैं। It still allow some variation but is more focused. वो तभी दिखेंगे जब आप रियली में कोई ऐसे फोकस्ड टर्म्स को आप यूज कर रहे होगे तो, राइट। क्यों? ये सब लैंडिंग पेज का कॉन्सेप्ट है, राइट। रनिंग शूज का मतलब क्या होता है? यानी मॉर्निंग वॉक की आप बात कर रहे हो या राइट, या एथलेटिक्स होते हैं जो पहन के वॉक करते हैं या स्पोर्ट्स में यूज होती हैं। So these are the terms, वो बहुत ही रेस्ट्रिक्टिव हो जाते हैं जब आप इस तरीके के कीवर्ड्स को वहाँ पे यूज करते हो, राइट। तो ये सारे चीज़ें ना कैंपेन में यूज होते हैं, बट because आपको समझना है कि एक्चुअली वे ये टर्म्स को आपको कैसे यूज करना है for your the business, right. अब negative phrase match keyword, phrase match keyword तो मैंने बताया निगेटिव क्या होता है। आप देखो अगर आपने क्लियरेंस शूज को लिखा है, राइट, तो negative phrases match keyword exclude ads from showing when a specific phrase appears in the search queries. When a specific phrase appears in the search queries में आते हैं तो example, your ad won't show for searching containing clearance shoes. आप समझ गए? अगर आपने negative phrase match keywords use किया है, इसलिए मैंने इसको तरीके से आपको लिए बनाया है जिससे कि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो। अगर आपने निगेटिव टर्म्स में इसको क्लियरेंस शूज कर दी तो आपके ऐड वहाँ पे नहीं दिखेंगे। अब आप समझ गए होंगे मैंने क्यों किया इस तरीके से negative exact match keywords, negative phrase match keywords, broad match keywords, because you need to understand कि how the work, how the system work. जब आप फ्रेज यूज करते हो, जब आप एग्जैक्ट यूज करते हो और जब आप ब्रॉड यूज करते हो, तो how can you use the negative keywords, right. अब आप देख लो लास्ट है निगेटिव एग्जैक्ट मैच कीवर्ड्स। अब जैसे चीप शूज है, negative exact match keyword exclude ads only when the exact keyword और phrase is present in the search query, right. जब वो प्रेजेंट होंगे सर्च क्वेरी में तभी दिखेंगे। This ensure your ad does not appear for the specific terms. और वो उस स्पेसिफिक आपको श्योर रहना है कि उस स्पेसिफिक टर्म्स पे आपके एड्स नहीं दिखेंगे, राइट। सो मैं आपको एक सजेस्ट दूंगा, वो एक ही सौ बात की एक बात, कि जब भी आप एड कैंपेन बनाते हो ना, कैंपेन बनाते हो एड कैंपेन, और उसके अंदर एड ग्रुप्स बनाते हो, जैसे मैंने कल की वीडियो में बताया था कि एड ग्रुप्स के अंदर आप, अ, कीवर्ड्स और दो दो एड्स आप एक बना सकते हो, राइट। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आपको यूज करना चाहिए Exact match keywords, because यहाँ पे मतलब कि जो मैं कहूँ ना कि अगर आपने हंड्रेड रुपीज़ लगा दिए तो आपको हंड्रेड रुपीज़ का रिजल्ट्स पता चलेगा वहाँ पे। आपने अगर आपको तरीके से उससे अर्निंग करनी है एड कैंपेनिंग से, तो आपको आइडियाज़ लगेंगे कि ये हंड्रेड कीवर्ड्स को आप कैसे यूज कर सकते हो, कैसे जस्टिफाई कर सकते हो अपने एड में, जिससे कि आपको वन थाउजेंड या टेन थाउजेंड की आपकी सेल हो। So you need to define, आपको बताना है कि आपको किस तरीके के टर्म्स को लेके आपको कैंपेन रेडी करना है, right. Keyword match types with location, जब आप इस तरीके के टर्म्स को आप लोकेशन बेस्ड पे आते हो तब भी मैं यही बात कहूँगा कि आप यहाँ पे देखो, you can combine keyword match types with location based keywords. This allows you to target users searching for specific terms in a particular location such as luxury hotel, London hotels. Each keyword type has its own purpose and level of the specific specificity, helping advertiser fine-tune their ad targeting to reach the most relevant audience for their products or services while controlling cost and improve ad performance. तभी मैं कहता हूँ कि जब भी आप कीवर्ड्स की कोई भी सिलेक्शन करते हो, चाहे वो एग्जैक्ट हो, चाहे वो फ्रेज हो, चाहे वो ब्रॉड हो, आपको समझना पड़ेगा कि एक्चुअल में आपका बजट क्या है। सबसे इंपॉर्टेंट आती है बजट। बिना बजट के तो आप कैंपेन के बारे में सोच भी नहीं सकते। तो बजट को आप अगर डिफाइन करते हो तो आप उसके बाद आती है कि हम किस तरीके के टर्म्स को ये ऐड करें जिससे कि most of the peoples engage हो। So you need to be search किया ब्रॉड मैच। बहुत सारे लोगों का आइडिया नहीं होते हैं कि वो ब्रॉड यूज करे, फ्रेज एग्जैक्ट, वो ब्रॉड यूज कर देते, कहते सेल आई नहीं, कुछ नहीं आई। क्यों नहीं आई, इसके पीछे तो रीजन तो होंगे ना। लैंडिंग पेज परफॉर्म नहीं कर रही है, एड्स परफॉर्म नहीं कर रही है, सो कीवर्ड्स परफॉर्म नहीं कर रही हैं। सो एवरी एस्पेक्ट्स जब आप बनाते हो ना ऐड, तो आपको ध्यान में रखना है कि किस तरीके का आपको टाइप्स, कीवर्ड मैच लेकर टाइप्स आप लेके चल सकते हो जिससे कि आपको बेटर रिजल्ट्स मिले। सो आपको इसको ध्यान में रखना है और इसको ध्यान में रखते हुए आ, आगे क्या प्रोसेस आपको करना है। सो फ्रेंड, अगर आप इस तरीके के टर्म्स को यूज कर रहे हो, ब्रॉड, फ्रेज, एग्जैक्ट, तो आपको समझ लेना जरूरी है कि these are the very important parts for the PPC campaign. So friends, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है सो डेफिनेटली आप मेरे वीडियोज़ को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और मैं चाहूँगा कि अगर कोई भी इशूज़ हो किसी भी एड कैंपेनिंग में, या मैं कहूँ कि या टर्म्स आपको क्लियर नहीं हो रही, क्लैरिटी नहीं मिल रही है, वो मैं तो आपको प्रैक्टिकली बाद में बताऊंगा ही कि एक्चुअल में ये ब्रॉड मैच कीवर्ड हम कैसे यूज करेंगे, फ्रेज कैसे यूज करेंगे, एग्जैक्ट मैच कैसे यूज करेंगे, और वो भी मैं आपको बताऊंगा लाइव, जो आपको दिखेंगी एड्स जो मैं बता बनाऊंगा। ओके, सो फिर वो प्रैक्टिकल भी आएगा समय जब मैं आपको बताऊंगा उसके रिगार्डिंग वीडियो। लेकिन कोई भी इशूज हो तो आप मेरे को कमेंट्स कर सकते हैं। तब तक के लिए good day for all of you.